धरोहर के रूप में सजो कर रखा गया है। इसके बगल में स्वराज भवन है।
सितंबर को लॉन्च किया गया था। अब
Hey guys, welcome back to my new blog video. स्वागत है आप सबका नया ब्लॉग में। तो फ्रेंड्स, आज मेरे मेरे स्कूल के बच्चे हैं और हम जा रहे हैं पिकनिक पे। सर लोग, ये दो बस हैं और बहुत सारे बच्चे हैं। तो आज हम जा रहे हैं Allahabad, Prayagraj, तारामंडल पिकनिक पे। तो चलते हैं और दिखाएंगे, एंजॉय करेंगे और मिलते हैं आगे। फुल मस्ती, पूरा ब्लॉग दिखाएंगे, तो आप लोग बने रहिए और एंजॉय करिए। तो गाइस, हम फाइनली पहुंच चुके हैं यूपी। यूपी में तारामंडल है वहाँ पे। तो अभी थोड़ा बस का खड़ा होने का चल रहा है, वहाँ पे खड़ा करते हैं, इसके बाद चलेंगे अंदर और देखते हैं कैसा क्या है। आपको बाहर का व्यू दिखाती हूँ मैं।
तो गाइस अभी अपन चलते हैं आनंद भवन के अंदर और ये है एंट्री गेट, अंदर जाने का रास्ता। यहाँ से हम सब अंदर जाएंगे और ये सारे बच्चे हैं जो हम इनके साथ आए हैं। और ये देखिए अंदर का व्यू, ये पूरा आनंद भवन का अंदर का व्यू है, कितना प्यारा दिख रहा है।
गाइस, जहाँ अभी हम खड़े हैं ये भी ये भवन का मतलब यहाँ का ये पार्ट है। अंदर कुछ प्रोग्राम होता है, तो अभी सभी बच्चों को लेकर अंदर जा रहे हैं। एक शो होता है, तो अभी देखते हैं कैसा है। मैं भी पहली बार जा रही हूँ, मुझे भी आइडिया नहीं है। तो अंदर चलते हैं और देखते हैं कैसा क्या है। सभी बच्चे लाइन पे लगे हैं और अंदर जाएंगे, इसके बाद फिर अंदर से निकल के बाहर मिलते हैं। ये भवन है, भवन का भी एक पार्ट है, बाकी यहाँ बहुत सारी चीज़ें हैं। ये देवेंद्र भैया हमारे <laughs> ये पिक।
सैटर्न, शनि, यूरेनस, अरुण, नेपच्यून, वरुण। आप देख रहे हैं इन ग्रहों में विविधता है और ये सभी ग्रह जो सन के ग्रेविटेशनल फोर्स से बंधे हुए। आदित्य एल वन जो सेकेंड सितंबर को लॉन्च किया गया था। अब सेकेंड अब दिसंबर खत्म हो रहा है, अब धीरे धीरे अपने स्थान की ओर आगे बढ़ रहा है, यानी सिक्स जुलाई मिल सके। सूर्य क्या एक तारा है जिसमें तेरह लाख पृथ्वियां आ सकती हैं, पृथ्वी से दस लाख गुना बड़ा। तो हम
लगा वन आ गया है आसमान में।
अमावस्या या पूर्णिमा के चंद्रमा को अर्ध चंद्राकार बनने में एक सप्ताह या सात दिन का समय लगता है, इसलिए एक वीक में सात दिन होते हैं, जिसे हम सप्ताह कहते हैं।
तो अभी हम अंदर से निकल आए हैं, बाहर आ गए हैं। बाकी बच्चों की काउंटिंग हो रही है। अभी हम लोग यहाँ से जाएंगे बाहर। और कहते हैं कि यहाँ पे ना इंदिरा गांधी जो थी और पंडित जवाहरलाल नेहरू, उनका ये मतलब बचपना यहीं बीता था, यहीं उनका जन्म हुआ था, वो यहीं के हैं। यहाँ काफ़ी बहुत सारी चीज़ें हैं, लाइब्रेरी है, म्यूज़ियम है, मतलब काफ़ी चीज़ें हम घूम नहीं पाएंगे, इतना समय नहीं है। बहुत बड़ा है, जितना हम लोग का घर होता है उतना तो यहाँ की लाइब्रेरी है, मतलब काफ़ी बड़ा है, बता नहीं सकते। और यहाँ का हर जगह का अलग अलग टिकट होता है। जैसे अभी हम यहाँ अंदर गए थे, यहाँ का अलग टिकट है, दूसरी जगह जाएंगे वहाँ का अलग टिकट है। और तो काफ़ी अच्छा लगा, बच्चों के साथ आए घूमे। बाकी यहाँ पे क्या कैसा है आपको सर बताएंगे यहाँ के बारे में, इस जगह के बारे में।
हम प्रयागराज के आनंद भवन में जवाहर तारा मंडल में आज अपने विद्यालय के छात्रों को लेकर आए हुए हैं। जवाहर तारा मंडल बेसिकली एक खगोलीय घटनाएं जो कुछ होती हैं उनके बारे में एक वीडियो के माध्यम से, प्रोजेक्टर के माध्यम से बच्चों को दिखाया जाता है। खगोलीय घटनाओं में जैसे चंद्रकलाएं हो गई, सूर्य ग्रहण हो गया, चंद्र ग्रहण हो गया, उनके बारे में जानकारी बताई गई। अब हम पीछे की तरफ कहेंगे कैमरा ले जाए, ये है आनंद भवन, हमारी आज़ादी की लड़ाई की ऐतिहासिक धरोहर। पंडित जवाहरलाल नेहरू के पिता पंडित मोतीलाल नेहरू, जो कि इलाहाबाद उच्च न्यायालय के एक बड़े वकील हुआ करते थे, उनका घर है ये, उनका ये आवास है। और यहीं पर हमारे प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू और श्रीमती इंदिरा गांधी का बचपन बीता। ये घर अब ऐतिहासिक धरोहर के रूप में सजो कर रखा गया है। इसके बगल में स्वराज भवन है, जहां पर आज़ादी की विभिन्न घटनाओं से संबंधित चीज़ों की चित्र में प्रदर्शनी है और साथ ही एक विशाल पुस्तकालय भी है, जिस पुस्तकालय का प्रयोग श्री मोतीलाल नेहरू जी अपनी वकालत के पेशा के दौरान करते थे। बहुत ही खूबसूरत नज़ारा है। यहाँ पर भीड़ हमेशा से लगी रहती है। मैं चाहूँगा कि दिखाएँ उस दृश्य को।
तो गाइस अभी हम यहाँ से निकल रहे हैं घूम के तारामंडल से। अब इसके बाद सब बाकी सब बच्चे बाहर निकल गए हैं, सब स्टाफ सब लोग जा रहे हैं। और इसके बाद अब जाएंगे संगम, गंगा स्नान करेंगे और फिर देखते हैं कहाँ चलते हैं, दिखाते हैं आपको। तो बने रहिए, एंजॉय करिए। बाकी ये हमारे आ, ये हमारी प्रियंका मैम है और ये बॉयज़ की बस है जो आई थी कान खाल। तो गाइस हम पहुंच गए फाइनली गंगा घाट, आ, गंगा मैया के पास। आ, तो अभी हम सब जा रहे हैं, बच्चे जा रहे हैं, देखिए लाइन से। अभी हम जा रहे हैं गंगा स्नान तो नहीं करेंगे क्योंकि शाम हो गई, बहुत ज़्यादा ठंडी है। अभी पिछले समय आए थे तो किए थे, तभी नहीं करेंगे। और ये हमारे शुभम सर <laughs> और ये हमारे सर मित्रा सर है और बाकी सब लोग आगे हैं, बच्चे जा रहे हैं, चलते हैं दिखाते हैं कैसा है। यहाँ आप ऊँट की सवारी भी कर सकते हैं, घोड़े की, ऊँट की, सब सुविधा उपलब्ध है। हाँ सब घर जा रहे हैं, ब्लॉग को एंड कर देंगे यहीं पे, फिर मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय बाय।